हलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी लोग का मेरी यूटूब चैनल पर फ्रेंड्स मैं आज फिर से लेकर आ गई हूं आप लोग के सामने एक और माइक्रोवेब की रेस्पी आज है अपने माइक्रोवेब बनाएंगे ग्रिल फिश या आप इसे तंदूरी फिश भी कह सकते है तो चलिए स्टार्ट करते हैं से बनाना सबसे पहले लेकिन इसके लिए गरम मसाला तयार करेंगे इसमें हैं जीरा 3-4 छोटी इलाइची बड़ी इलाइची एक बड़ी इलाइची लॉंग काली मिर्च है जिसे की मैंने भूंच के तवे पर इस तरह से पाउडर बना लिया है इसे जो है फिश का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है अब हम फिश को करेंगे मैरिने तो यह रही फिश यह महाशेर फिश है इसे मैंने धोके अच्छी तरह से साफ कर लिया है अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमग उसके बाद हम इसमें एट करेंगे एक च अज़ एक्षा टेस्ट आयेगा अब इसमें डालेंगे कसूरी लाल मिच का ''पेश मैंने व confrontation के सब्सक् accents बना लिए है अब इसमें डालेंगे अध्रक्यादक्यावेनम अद्रक्याद लाईगर और इसमें मैंने 2 मिच को कूछ लिया है इस तरहसे इसको भी हम डालेंगे अब ये सारी चीजे डल चुकी हैं अब इसमें हमें डालना है एक चम्मस नीबू कर रस अब हम सारी चीजों को अच्छी तरस से मिला दिंगे ये देखे सारी चीजे मिल चुकी हैं अब इसे हम रख देंगे फ्रिज में दो घंटे के लिए जिसे कि जो हमाई फिष है उसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आजाते है सारे मसाल इसके अंदर तक आजाते है फिज़ दो घंटे हो चुके थे अब मैंने फिष को एक माईकरोवेव बोल में निकाल लिया है ये microwave safe bowl है जो कि हम microwave में use करते हैं अब इसमें डालेंगे दो चमत सरसों तेल या आप इसे mustard oil भी कह सकते हैं फिश जो होती है वो mustard oil में ही अच्छे से लगती है क्योंकि इसे जो फिश के जो smell होती है वो दब जाती है अच्छी तरह से अब मैंने इसमें डाल दिया है दो चमत mustard oil और अब हम इसे रखेंगे microwave में हम इसे दो मिनिट के लिए micro करेंगे जिस तो जो हमारी फिश है वो अच्छी तरह से cook हो जाएगी चल दिये microwave की तरह यह रहा मेरा microwave हम इसे रख देते हैं फिश को अब हम सेट करेंगे अपने microwave का micro mode यह देखिए micro mode आ गया microwave का start की बटन को on किया अब इसका to set करते है पावर तो 900 पावर ही सेट करेंगे अब मैंने इसका time set किया है दो मिनिट का और start की बटन को on कर देते हैं जो हससे हमारी जो फिश है कोखो जाएगी टूमनेट्स में टूमनेट्स में जो फिश होती है बहुत ही अच्छी तरह से कोखो जाएगी इससे ज्यादा time हमें अपनी फिश को नहीं लगेगा यह देखिए friends टूमनेट्स हो चुके थे अब मैं आपको निकाल के दिखाती कि हमारी जो फिश है कैसी कोख हुई है stop की बटन को दबाया और अब हमारी जो फिश है उससे मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ आप यह देख सकते हैं जो हमारी फिश है कितनी अच्छी से कोखो चुकी है अब बैस हमें इसे करना है ग्रेल जिससे इसका एक तंदूरी ट टेश्ट होता है वो आजाएगा फिश हमारी को खो चुकी है बैस हमें इसका लिए ग्रिल वाला जो टेश्ट होता है वो लाना है तो अब मैंसे रखेंगे अपने माइक्रोवेव में ग्रिल करने के लिए उसके लिए मैं यह तवा लिया है यह माइक्रोवेव सेफ तवा है इसे पिज़ा ट्रेवी कहते हैं अब जो सारी फिश है मैं इस पे रख दूँगी और नीचे मैंने थोड़ा सा मस्टर्ड ओयल लगाया है फिश होती है वो मस्टर्ड ओयल में ही अच्छी लगती है अब मैंने ये फिश को डाल दिया है पूरा अच्छी तरह से अब हम इसे रखेंगे अपने माइक्रोवेब में तो अब हम रख देते हैं माइक्रोवेब में इसके लिए सबसे पहले हमें लगेगी हाई रेक ये देख सकते हाई रेक लखेगा मैंने इसे रख दिया अब हम रखेंगे अपनी ट्रे को अब हम set करेंगे अपने microwave का mode तो हमें आज इसे करना है grill तो ये आगया हमारा microwave का grill mode सेकंड पर आता है grill mode start की बटन को on किया अब हम time set करते हैं 5 minutes का ये देखे 5 minutes आगया start की बटन को on कर दिया 5 minutes में जो हमारी फेश उपर की तरफ से अच्छी तरह से grill हो जाएगी 5 minutes के बाद हम फेश को पलटेंगे ये देखेए हमारी 5 minutes हो चुके थे अब चलिए हम इने निकालते हैं फेश को ये देखेए उपर से जो हमारी फेश है अच्छी तरह से grill हो गई है और oil भी जो है वो थोड़ा-थोड़ा सा निकलने लगा है फेशे क्योंकि फेश में भी oil होता है वो भी निकलाता है अच्छी तरह से अब हम सारी फेश को इस तरह से पलट देंगे जिससे कि अब वो जो नीचे की साइड है वो भी grill हो जाएगी ये देखेए मैंने सारी फेश को पलट दिया है अब हम इससे फेशे रख देंगे microwave में देखेए सारी फेश हमारी पलट चुके है तो चलिए अब इनको रख देते हैं microwave में अब हम फेशे grill का grill mode ही set करेंगे microwave का grill mode ही set करेंगे और 5 minutes फिर से time set कर देंगे total 10 minutes हमें grill में लगते हैं तो 5 minutes एक बार और second बार फिर से 5 minutes total 10 minutes का time लग जाता है अब 5 minutes बार हमारी फेश है वो तयार हो जाएगी दोनों साइट से हमारी फेश से वो grill हो चुकी है हमारी तंदूरी और जो grill फेश है वो तयार हो चुकी है यह देखिए 5 minutes हो चुके हैं हमें इसे निकालती हूँ 2 minutes micro mode में और 10 minutes grill mode में total 12 minutes में जो हमारी फेश है microwave में बन के तयार हो जाती है अब मैं आपको इसे अच्छी तरह से बाहर निकाल के भी दिखा देती हैं यह देखिए किस तरह से oil इसका नीचे दिख रहा है जैसे हमें इसे deep fry करने पर लगता है वैसे ही same वैसे ही इसका taste आता है और वैसे ही इसका look भी आता है यह देख सकते हैं इसका जो masala है वो भी अच्छी तरह से सूख चुका है अब मैं आपको इसे एक plate में भी निकाल के दिखा देती हूँ कि plate में निकाल के कैसे दिखती है आप देख सकते हैं कितनी अच्छा सा color आ चुका है तो चलिए आप हमें इसे plate में निकाल देते हैं तो आप एक एक करके इसमें plate में निकाल रहे हैं तो बेस्ट फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक था वीडियो अच्छा लगे तो लाइक को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी रेस्पी को इसी जरह से देखते रहे और प्यार देते रहेगा मिलती हूँ आप लोगों से नेस वीडियो में जलती हूँ बाई बाई टेक केर अपना ख्याल रखिये